फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gkwithme में। तो आज की क्लास में हम पढ़ना शुरू करेंगे करंट अफेयर के बारे में। इस क्लास में हमारे जो कल कल का करंट अफेयर है वो रहेगा और आज का करंट अफेयर इसमें मैंने ऐड कर दिया है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहले मैंने लिखा है, हाल ही में हरियाणा के किस व्यक्ति ने बाइक पर स्टंट दिखाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो इनका नाम है मनीष राठी। मनीष राठी ने बाइक पर स्टंट दिखाकर इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाकर अपना नाम गिनीज बुक में रिकॉर्ड करा लिया है। तो इनके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। हरियाणा के रोहतक निवासी, रोहतक के किसी गांव के रहने वाले हैं ये, भारतीय सेना में हवलदार हैं और मनीष राठी ने Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराकर हरियाणा का नाम रोशन किया है। मनीष ने 4 दिसंबर को बंगलुरु में बुलेट मोटरसाइकिल की पिछली सीट पर बैठकर आगे का पहिया उठाकर 2.4 किलोमीटर तक की दूरी तय की। तो ये इन्होंने ऐसा स्टंट दिखाया, तो इम्पोर्टेंट है ये। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? बंगलुरु में, ठीक है। और कौन सी मोटरसाइकिल थी? बुलेट, ठीक है। इससे पहले मनीष स्वतंत्रता दिवस पर और गणतंत्र दिवस पर दिल्ली में होने वाली परेड में भी अपना करतब दिखा चुके हैं। और इसके साथ साथ अभी इन्होंने किसमें नाम दर्ज करा लिया है? Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज करवा लिया है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मनीष राठी ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था, तो आज की क्लास में भी हम इसके बारे में जान लेते हैं। हरियाणा के गांवों को शहरों की तर्ज पर विकसित किया जाएगा, यह घोषणा हरियाणा में किसके द्वारा की गई है? तो आपको पता होना चाहिए, हमारे यहाँ पर जो ग्रामीण और पंचायत विकास मंत्री हैं उनका नाम क्या है? देवेंद्र बबली। तो ये घोषणा भी किसके द्वारा की गई है? देवेंद्र बबली के द्वारा। तो इसके बाद कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखे हैं जो आपके इनसे रिलेटेड है, तो इनके बारे में भी हम पढ़ लेते हैं। पंचायत मंत्री ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र में करीब 1300 भवन जो सदुपयोग ना होने के कारण जर्जर हालत में पहुंच गए हैं, उनका क्या किया जाएगा? <clears throat> नवीनीकरण होगा, यानी कि मतलब जो, जो उनकी कंडीशन अच्छी नहीं है तो उनको ठीक किया जाएगा, ठीक है। तो ये कब तक हो जाएगा? जनवरी से फरवरी के महीने में। इससे जो इंसान नहीं आना था, इससे जो ये भवन है उनमें हाईटेक लाइब्रेरी जो है वो तैयार की जाएगी। साथ में 1000 भवनों को चरणबद्ध ई लाइब्रेरी के रूप में तैयार किया जाएगा। ई लाइब्रेरी का मतलब ये होता है कि यहाँ पर क्या होंगी, सभी तरीके की इंटरनेट की जो सुविधाएं हैं वो यहाँ बच्चों को उपलब्ध कराई जाएंगी, ताकि बच्चे जो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की यहाँ पर तैयारी कर सकें। प्रत्येक गांव में हजार और युवा क्लब बनाने का लक्ष्य भी पूरा किया जाएगा। क्या बनेंगे यहाँ पर? युवा क्लब बनेंगे, संस्कृति भवन बनाए जाएंगे, ग्रामीण क्षेत्रों में 3 से 5 एकड़ में सामुदायिक केंद्र बनेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ 3500 गांव में ग्रे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट भी लगाए जाएंगे। और इसके साथ साथ 18,000 जो तालाब है उनका क्या किया जाएगा? पुनरुद्धार किया जाएगा, सुंदरीकरण किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जरूरी क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपका, <clears throat> खेलो इंडिया यूथ गेम्स का उद्घाटन यहाँ पर गुरुग्राम आना था, क्योंकि आपके जो ये Khelo in sorry Haryana youth games आएगा यहाँ।
यहाँ पर हरियाणा लिख लेना आप, हरियाणा होगा ये, ठीक है, क्योंकि हरियाणा के गेम्स हैं ये, इंडिया यूथ गेम्स नहीं है, ठीक है। तो जो खेलो हरियाणा यूथ गेम्स है उसका उद्घाटन गुरुग्राम में किसके द्वारा किया गया? अब मैंने यहाँ पर गुरुग्राम इसलिए ऐड किया है क्योंकि ये आपके हरियाणा के नौ जिलों में आयोजित कराए जा रहे हैं और नौ जिलों में अलग अलग मंत्री के द्वारा या किसी विधानसभा सदस्य के द्वारा उनका उद्घाटन किया गया है, ठीक है। तो खेलो हरियाणा यूथ गेम्स का उद्घाटन गुरुग्राम में राव इंद्रजीत के द्वारा किया गया है, आपको ये याद रख लेना है। इनके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। 16 से 18 दिसंबर तक नौ स्थानों पर आयोजित कराई जा रही हरियाणा यूथ गेम्स के तहत ये अब खत्म हो चुकी है, ठीक है। इसके तहत गुरुग्राम में अगले तीन दिनों तक जूडो, तीर अंदाजी और फुटबॉल की प्रतियोगिताएं क्या कराई जाएंगी, आयोजित कराई जाएंगी, ठीक है। यानी कि ये इनका जो आयोजन है वो हो चुका है और इसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह के द्वारा किया गया। हरियाणा के सभी जिलों से आए 1144 खिलाड़ी पदक के लिए अपना दमखम दिखाएंगे। मतलब यहाँ पर कितने खिलाड़ी मौजूद थे, 1144 खिलाड़ी पदक थे यहाँ पर। वहीं लड़कियों के मैच जो हैं वो ताऊ देवीलाल स्टेडियम में आयोजित कराए जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रख लेना है। इसका आयोजन कब से कब तक हुआ है, 16 से 18 दिसंबर तक नौ स्थानों पर आपके नौ जिलों में आयोजित कराए गए हैं, ठीक है। <clears throat> और यहाँ गुरुग्राम में इसका उद्घाटन राव इंद्रजीत सिंह ने किया है। इसके बाद ये भी इंपॉर्टेंट है आपका, ताऊ देवीलाल स्टेडियम में खेलो हरियाणा यूथ गेम्स का आयोजन किसके द्वारा किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए आप, ये अलग हो चुका है क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ आपके हरियाणा में नौ जिलों में अलग अलग जगह पर इनका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। तो ये किया गया ज्ञानचंद गुप्ता के द्वारा, जो हमारे हरियाणा विधानसभा के स्पीकर भी हैं, ठीक है। <clears throat> इनके बारे में जान लेते हैं। हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने खेलों का शुभारंभ किया। खेलों में प्रदेश के सभी जिलों से लगभग 2200 खिलाड़ी, मतलब हर जगह पर अलग अलग खिलाड़ी गए हैं, ठीक है, चार खेल प्रतिस्पर्धा में हिस्सा ले रहे हैं, तो ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद है सिख राज्य की पहली राजधानी लोहगढ़ की आधारशिला कब रखी जाएगी। मैंने आपको बताया था कि जो लोहगढ़ है इसको एक मतलब ऐसे पर्यटन स्थल की तरह विकसित किया जाएगा ताकि यहाँ पर लोग आए। और ये किसकी राजधानी थी? <clears throat> सिख राज्य की पहली राजधानी। तो इसकी नींव कब रखी जाएगी आपके छब एक जनवरी 2023 को, सॉरी छब्बीस दिसंबर नहीं, एक जनवरी 2023 को हमारे हरियाणा के सीएम के द्वारा इसकी नींव रखी जाएगी। तो इनके बारे में जान लेते हैं। सिख धर्म की राजधानी और बाबा बंदा सिंह बहादुर की कार्यशैली रही लोहगढ़ को हरियाणा सरकार ने नया स्वरूप देने का फैसला लिया है, ठीक है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा एक जनवरी को यमुनानगर के लोहगढ़ में इसकी आधारशिला रखी जाएगी। और यमुनानगर का जो लोहगढ़ है वो सिखों की राजधानी रही, बाबा बंदा सिंह बहादुर ने बसाई थी, यानी कि बनाई थी, यहाँ पर बनाई आएगा।
इस क्षेत्र में देश विदेश से विभिन्न इलाकों मतलब यहाँ पर इसके कहने का मतलब ये है कि देश विदेश से अलग अलग क्षेत्र से लोग यहाँ पर आकर अपना शीश नवाते हैं, ठीक है। यह म्यू, यहाँ पर म्यूजियम मार्शल आर्ट कार्यशाला भी बनाई जाएगी। हरियाणा के सीएम के द्वारा लोहगढ़ में इसकी नींव रखी जाएगी। तो ये सभी पॉइंट्स क्या आपके बहुत जरूरी है, आपको याद रखना है। आपसे एग्जाम में इस तरीके से भी पूछ सकता है कि बाबा बंदा सिंह बहादुर की राजधानी क्या रही थी, तो आपको आप क्या बताएंगे? लोहगढ़। लोहगढ़ कहाँ पर आपके यमुना नगर में है, ठीक है। यहाँ पर देश विदेशों से लोग आते हैं और यहाँ पर एक म्यूजियम मार्शल आर्ट कार्यशाला भी बनाई जाएगी, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट्स याद रख लेने हैं, बहुत जरूरी है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद मैं यहाँ पर कुछ ऐड कर दिया है इस तरीके से फोटोग्राफ्स, तो आप ठीक है। तो जैसे यहाँ पर लिखा है मुख्यमंत्री के कुशल नेतृत्व में औद्योगिक क्रांति की ओर अग्रसर हरियाणा। तो हमारा जो हरियाणा है वो औद्योगिक इंडस्ट्रीज की तरफ आगे बढ़ता जा रहा है, उद्योग धंधे विकसित हो रहे हैं। पिछले आठ वर्षों में नए औद्योगिक शहर बसाने की कवायद तेज हुई। निवेश कितना था? 18,422 करोड़ और उद्योग धंधे one five nine six double two लगाए गए और रोजगार बारह पॉइंट साठ लाख लोगों को मिला। तो ये आपको याद रख लेना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हरियाणा के निर्यात ग्राफ में, यानी कि निर्यात करने में क्या हुआ, वृद्धि हुई है हमारे यहाँ पर। वर्ष 2014 में सिक्सटी नाइन हजार करोड़ रुपए का क्या था हमारे यहाँ पर निर्यात था, जो बढ़कर कितना हो गया है, दो लाख सत्रह हजार करोड़ हो गया है 2021 से 22 का, ठीक है। तो आपको ये डाटा भी याद रख लेना है, नोट कर लीजिएगा अपने नोटबुक में और एग्जाम के टाइम इसको पढ़ जाइएगा, क्योंकि सीईटी में आपने देखा होगा कि एक एग्जाम में पाँच पाँच छः छः डाटा वाले क्वेश्चंस थे जो आपके haryana Current Affairs से पूछे गए थे, ठीक है। तो इस डाटा को भी आपको याद रखना है। इसके बाद ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं। हरियाणा में बच्चों को गोद लेने, मतलब कितने वर्ष का जो वैवाहिक संबंध है वो होना अनिवार्य कर दिया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपके दो साल, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से फोटो लगा दी है कि यहाँ पर बच्चों को गोद लेने की प्रक्रिया पहले की पहले से आसान हो गई है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर ये इस तरीके से कुछ दस्तावेजों की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर ये हमारा इतना मतलब इन ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, हमारे लिए ये ज़रूरी है। तो न्यूनतम कितना कितनी कितने वर्ष होने चाहिए, टू वर्ष होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, हरियाणा के किस विश्वविद्यालय ने बेर के फल से गुठली निकालने का यंत्र विकसित किया है? तो जहां पर भी कृषि की बात आती है तो हमारी हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का नाम आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो बेर के फल से गुठली निकालने का यंत्र किसने विकसित कर लिया? H A U, Haryana agriculture university ने। प्रोफेसर कंबोज यहाँ के वीसी हैं, ठीक है। इन्होंने पहले 20 पेटेंट विकसित किए हैं, तो इसमें से अब इन्होंने किसका पेटेंट बना लिया है? बेर की गुठली से एक पेटेंट बना लिया है, ठीक है। हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ने विकसित किया बेर के फल से गुठली निकालने का यंत्र। विश्वविद्यालय के professor doctor Mukesh Kumar, doctor Devi Singh, doctor Rajendra Singh Godara के सहयोग से यह पेटेंट जो है विकसित किया गया है। तो ये किसने किया है? एच ए यू ने, ठीक है। तो आपको ये याद रख लेना है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, क्योंकि अखबार में भी बहुत बड़ी न्यूज़ के रूप में आया था ये, ठीक है। तो अब इसके बाद है ये औद्योगिक क्रांति वाला दोबारा लग गया है।
दोबारा फ़ोटो ऐड हो गया ये, फिर भी चलो हम पढ़ लेते हैं इसको। औद्योगिक क्रांति की ओर अग्रसर हरियाणा पिछले आठ वर्षों में औद्योगिक शहर बसाने की कवायद क्या हो गई? तेज हो गई। पहले निवेश कितना है? अठारह हज़ार चार सौ बाईस करोड़, रोज़गार बारह पॉइंट साठ लाख लोगों को मिला और नए उद्योग धंधे एक one five nine six double two two लगाए गए हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद ये आपका परिवार पहचान पत्र से रिलेटेड है। आपको पता होगा आपकी हर जितने भी मतलब अब डॉक्यूमेंट्स होंगे या जितने भी जिस तरीके से पेंशन है, वो सभी परिवार पहचान पत्र से जोड़ दी गई है। आपकी आय जो है वो भी इसी से मतलब देखी जाती है। कई जगह तो नौकरियाँ भी अब परिवार पहचान पत्र की आय देखकर ही पता लगती हैं, ठीक है। अब परिवार पहचान पत्र से जुड़ेंगे विद्यार्थी। स्कूल कॉलेजों में भी पीपीपी के माध्यम से छात्रों को लाभ मिलेगा। राज्य के सभी शैक्षणिक संस्थान, सरकारी, गैर सरकारी स्कूल, विश्वविद्यालय को 31 दिसंबर 2022 तक इसको पूरा करने के क्या दे दिए हैं सरकार ने? निर्देश दे दिए हैं। तो ये आपका बहुत ज़रूरी हो जाता है क्वेश्चन आपको याद रखना है कि आप परिवार पहचान पत्र से अब क्या जुड़ेंगे। स्कूल, कॉलेज, जितने भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटीज़ है, वो 31 दिसंबर 2022 तक मतलब क्या हो, उसको अपने जो भी सरकार ने गाइडलाइंस दी है इसको पूरा कर ले। तो ये आपको तारीख भी याद रख लेनी है कब तक, थर्टी वन दिसंबर 2022 तक। तो आपका, आपके जितने भी क्वेश्चंस थे आज की क्लास के वो मैंने आपको करा दिए हैं। I hope आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको लगता है क्लास किसी के लिए हेल्पफुल हो सकती है तो आप इसको शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज की क्लास में इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में बने रहने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। Thank you, धन्यवाद।